गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, केम छो, सलाम। उम्मीद है आप सब लोग बेहतर होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे। आप में से कई लोग अक्सर ये सोचते होंगे कि हम इंसानों में ऐसा क्या खास है कि हम दूसरे एनिमल की तुलना में इतना अधिक डेवलप्ड हो गए हैं और हमने पूरी अर्थ पर एक प्रकार से कब्जा कर लिया है कि भाई आज देखो ना, आपकी नेशनल पार्क जो बनाए हुए हैं हमने, उनमें जंगलों में हमने जानवरों को रखा हुआ है प्रोटेक्टेड करके। भाई हमने यदि उन्हें प्रोटेक्शन प्रोवाइड किया तो किससे प्रोवाइड किया है? इंसान से, क्योंकि इंसान शिकार कर रहा है, पोचिंग कर रहा है। तो मतलब हमने क्या किया कि हमने नेशनल पार्क बना रखे हैं, ऐसे फॉरेस्ट बना रखे हैं जहां पर ह्यूमन एक्टिविटी अलाउड नहीं है, जहां पे लोग शिकार नहीं कर सकते हैं। तो इंसान में ऐसा क्या खास बात है? मतलब मैं आज आपसे जो है थोड़ी सी बायोलॉजी वाली, थोड़ी फिलॉसफी वाली सब बातें मिक्स कर कर करूंगा आपसे बात में, क्योंकि ऐसा कई बार सोचने में आता ना कि ना तो हम टाइगर के बराबर ताकतवर हैं, भाई टाइगर से आमना सामना हो जाए तो टाइगर 2 मिनट में चीर फाड़ कर देता है वो, ठीक है, बड़ा खतरनाक है ये। और ना हम हाथी के समान विशालकाय हैं, ना हम चिड़ियाओं के समान आसमान में ऊपर उड़ सकते हैं हम, ना मछली के समान हम पानी में टिंग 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 पूरे समय रह सकते हैं, नहीं पॉसिबल है, ठीक है। मतलब हमें ऐसा क्या खास बात है, तो तैरते हैं थोड़ा सा, कुछ किलोमीटर कुछ मीटर दूर तैरने के बाद, कुछ सौ मीटर तैरने के बाद लगता है कि आप नहीं तैर पाएंगे आगे, ठीक है। भाई बहुत कम लोग होते हैं जो प्रोफेशनल प्रकार से तैर सकते हो। उड़ने की बात है तो भैया मशीन पर बैठ के उड़ते हैं, कोई ऐसा पंख लेके नहीं उड़ जाते हैं। ताकत की बात करें तो बंदूक ना हो पास में, हथियार पास में ना हो तो फिर हम क्या ताकत, निहत्था आदमी क्या, कोई बड़ा जंगल में जानवर जाए तो जरा में जो है वो आदमी का खेल कर देगा। तो मतलब ये कि फिर हमारे अंदर ताकत किस चीज की है, क्यों हम पूरी धरती पर कब्जा कर कर बैठे हुए हैं? आपको एक बात बता दूं मैं, अब सुनना बात ध्यान से, प्रकृति का नियम बतला रहा हूं मैं और उसको अपने जिंदगी पर भी लागू करना। सबसे सफलतम चीजें वो हैं जो मध्य में है, मध्य मार्ग उत्तम मार्ग। गौतम बुद्ध भी यही बात कहा करते थे कि व्यक्ति मध्य मार्गी होगा तो हमेशा जीवन में सुखी रहेगा वो, ना एक्सट्रीम है, दोनों एक्सट्रीम बुरे हैं, दोनों एक्सट्रीम। और बायोलॉजी भी यही कहती है कि extremes are always bad, extremes जो है वो बेहतर जगह नहीं है रहने के लिए। ना तो आप सहारा मरुस्थल में जाकर रह सकते हैं, ना आप अंटार्कटिका में जाकर रह सकते हैं, आप जितना मजे में आप भारत के अंदर रह सकते हैं। तो कहने का मतलब यह है कि मध्य, मध्य मार्ग हमेशा बेहतर मार्ग होता है। इंसान का इवोल्यूशन भी ऐसे ही हुआ। हम ना बंदरों के समान पेड़ों पर जंप कर सकते हैं, ना हम टाइगर के समान ताकतवर हैं, ना हम चिड़ियाओं के समान ऊपर उड़ सकते हैं, लेकिन थोड़ा थोड़ा काम सब जगह करने में हम एक्सपर्ट हैं। छोटा मोटा जंप लगा लेते हैं, छोटा मोटा तैर लेते हैं, छोटा मोटा दौड़ लेते हैं और डंडे हथियार से पत्थर से जानवर को मार भी लेते हैं। मतलब पुराने जमाने की बात कर रहा हूं मैं। हमने थोड़ी थोड़ी कैपेबिलिटी को हमने इकट्ठा किया और हम एक पैकेज के रूप में बड़े खतरनाक हैं। इंसान as a package is very very dangerous. Tiger कहां लगता सामने भाई? टाइगर की संख्या कम की ना हमने, टाइगर ने हमारी संख्या थोड़ी ना कम कर दी। हम बोलते हैं टाइगर बचाओ, टाइगर रिजर्व है ये, इतने टाइगर बचे सिर्फ, टाइगर सेंसस करते हैं, गिनते हैं, टाइगर नहीं मारना भाई जब तक इंसान के लिए खतरा ना बन जाए। मतलब इंसान ने हाथी को पकड़ा और हाथी से काम करवा रहा है कि चलो काम करो भाई, हाथी, हाथी के ऊपर बैठा हुआ हाथी काम कर रहा है बेचारा इतना ताकतवर होके भी। भालू को पकड़ लिया, बोला चल डांस कर। बंदर को बोला चल जंप लगा, उठा पटक कर। मछली को लिया और एक्वेरियम में डाल के घर में बंद कर लिया। चिड़िया को पिंजरे में बंद कर लिया। दो मेरे पास भी है तोते, छोड़ सकते नहीं, को छोड़ देंगे तो कोई खा जाएगा उनको बाहर आसमान में। मन को बुरा लगता है, तुम लोग जो है बार बार मेरी छेड़ भी करते हो कि सर तोते छोड़ दो। अरे छोड़ के मार दो क्या उनको? अफ्रीका छोड़ने जाओ उनको, अंटार्कटिका कहाँ, मतलब <laughs> अर्जेंटीना के तोते हैं वो, तो अर्जेंटीना जाऊंगा तो तोते लेके कौन अलाउ करेगा मेरे को, ठीक है। तो अब जो हो गया सो हो गया, बड़ा पिंजरा कर दिया उनके लिए, बेहतर ध्यान रखते हैं उनका, अब जो कर सकते बेटा वो कर रहे हैं, ठीक है। पर मैं कभी भी एडवाइस नहीं करता हूं कि पक्षियों को रखा जाएगा, ठीक है। अब आप बोलोगे सर ये तो ही वो हो गया ना, क्या बोलते हैं, बेईमानी टाइप की बात हो गई ना, खुद कर रहे और हमको बोल रहे मत करो। गलती हो गई भाई, लेकिन अब गलती का करेक्शन यही है ना कि उसका ध्यान रख लें हम, ठीक है। खैर मेरे पे मत आइए, भी अपन कॉमन <laughs> बात करते हैं। तो कॉमन बात यह है कि इंसान एज ए पैकेज जो है वो बड़ा डेंजरस है, बड़ा पावरफुल है वो। इससे क्या सीख मिलती है? प्रकृति कभी कोई डिसीजन गलत नहीं लेती है। इससे सीख मिलती है कि तुम भले ही से अपने आप को किसी एक कला में पारंगत करना चाहते हो ना, एक्सपर्ट बनना चाहते हो ना, तो उससे काम नहीं चलेगा। तुमको हर चीज आना चाहिए। तुम एक बेहतर इंसान बनने के लिए तुमको एक बेहतर भाई बनना पड़ेगा, तुमको बेहतर पुत्र बनना पड़ेगा, तुमको बेहतर पिता बनना पड़ेगा आगे चलकर, तुमको बेहतर मां बनना पड़ेगा। मतलब डिपेंड करता है भी जेंडर वाइज। तो मैंने आपसे कहा ना कि आप एक जिम्मेदारी आपके ऊपर होती है कि यदि आप एक समाज का एक हिस्सा हैं तो सामाजिक जिम्मेदारी भी आपके ऊपर है, पारिवारिक जिम्मेदारी भी आपके ऊपर है, राष्ट्र की जिम्मेदारी भी तुम्हारे ऊपर है। तो तुम जो व्यवहार करते हो ना, तो तुम एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट हो इस पूरे सिस्टम का।
घर में तो सफाई रख रहे हैं लेकिन बाहर सड़क पर जाके गंदगी फेंका है, तो प्रॉब्लम है। सामाजिक जिम्मेदारी को, देश के प्रति जिम्मेदारी को हम ठीक से नहीं निभा रहे। तुम्हें क्या लगता है देशभक्त सिर्फ वही है जो गोली खा रहा है सरहद पे खड़ा होके? वो तो है ही, कोई डाउट ही नहीं उसमें। जो व्यक्ति सैनिक सरहद पे खड़ा हुआ है ना परिवार को छोड़कर, उससे वो तो देशभक्त है ही, उसमें कोई संदेह नहीं कर सकते आप। वो ना हो तो हम चैन से अंदर ना बैठ पाएंगे हम। लेकिन मैं कहता हूं आपसे कि यदि आप अपने मोहल्ले की साफ सफाई भी रखते हैं, अपने घर को भी साफ रखते हैं, आप दूसरों के सुख दुख में काम आते हैं ना, तो आप भी समाज के एक इंपॉर्टेंट सैनिक हैं। आपके बगैर समाज बेहतर प्रकार से नहीं चल पाएगा। मैं देख रहा हूं अभी हाल ही में कि छोटे शहरों में, टायर 2 सिटीज में महिलाओं के प्रति अपराध बढ़ते चले जा रहे हैं। अभी हाल ही में मैंने देखा कि बहुत छोटी जगह, मध्य प्रदेश की खबर है कि चाचोड़ा और बीनागंज बहुत छोटे छोटे तहसीलें हैं, इतने छोटे हैं कि मैप में दिखते भी नहीं है, ठीक है <laughs> मतलब बहुत छोटे तहसील है, लेकिन वहां पे अभी पुलिस ने कार्रवाई की, लोगों को कंप्लेंट आया कि वहां पे स्कूल छूटता है तो लड़कियां जो है वो जब निकलती बाहर तो लड़कों का, आवारा लड़कों का एक ग्रुप खड़ा रहता है जो उन पर फवतियाँ कसता है, है ना, एक पान की दुकान के आसपास, और वो छेड़खानी करते हैं। तो हाल ही में कोई घटना घटी वहाँ पे, है ना, कुछ सेक्सुअल हरासमेंट की घटना घटी, फिर पुलिस एक्टिव हुई वहाँ पे। मैं बोलता हूँ कि ये कौन तरह का समाज बना रहे हैं हम। यदि आप, मैं कहता हूँ ना, मैं कहता हूँ देखो, जो है वो एक दूसरे के प्रति अट्रैक्ट होना, प्रेम का होना, सब कुछ नॉर्मल है, लेकिन ये जो खतरनाक वाला समाज बनाने की जो कोशिश कर रहे हैं ना हम, डराने की, स्केयर करने की, ये बहुत ही गलत है। और यदि आप ओटीटी प्लेटफॉर्म को देखकर इन चीज़ों से इंस्पायर जो लोग हो रहे हैं ना, वो समझ लीजिए कि वो क्राइम के दलदल में जा रहे हैं, और एक दिन क्राइम का हाल बुरा ही होता है। चाहे कोई कितना ही बड़ा व्यक्ति रहा हो, क्राइम करके यदि आगे बढ़ा है तो उसका अंत भी बहुत बुरा हुआ और इमीडिएट हुआ है। मुद्दा यह है कि हमको मध्य मार्ग, मैंने कहा ना आपसे कि हर चीज का सॉल्यूशन यही है कि मध्य मार्ग है। आप एक्सट्रीमिस्ट ना बने। आप कुछ लोग जो है वो, जैसे अभी हाल ही में देखा मैंने विकास दिव्यकीर्ति सर के, सर जो है दृष्टि आईएएस के एक बड़े टीचर हैं जिन्होंने दृष्टि आईएएस दिल्ली में बनाया हुआ है, और मैं बहुत सम्मान करता हूं उनका। किसी जमाने में दृष्टि में हमको एडमिशन ना मिला, मैं जब यूपीएससी के लिए जो है वो दिल्ली पहुंचा तो मैंने मुखर्जी नगर में जाके वहां पता किया, तो दृष्टि आईएएस में जो है मैंने सोचा चलो इनसे जीएस का एडमिशन लेते हैं यहाँ पे, तो मेरे को तो एडमिशन ही नहीं दिया उन लोगों ने। विकास दिव्यकीर्ति सर, आपके यहाँ मुझे एडमिशन नहीं मिला था, लेकिन मैं आपका बहुत सम्मान करता हूं। हाल ही में उन्होंने कुछ किसी क्लास में कुछ बताया होगा मां सीता के बारे में, रामायण के किस्से के बारे में, उसका कंट्रोवर्सी हो गया, इतना बड़ा कर लोगों ने वायरल कर दिया, ट्विटर पर ट्रेंडिंग कर दिया, बाइकॉट दृष्टि आईएएस, इस जो है वो क्लोज दृष्टि आईएएस। अरे वो आदमी इतना इंटेलेक्चुअल है कि जहां लोग सोचना पढ़ना बंद करते हैं, वो इतना आदमी उतना पढ़ता है। वो आदमी ट्विटर, इंस्टाग्राम, फेसबुक की बजाय किताबों में घुसा हुआ आदमी है। विकास दिव्यकीर्ति सर बहुत इंटेलिजेंट आदमी है, लेकिन उनकी बात को अधूरा लेकर उस पर कंट्रोवर्सी लोगों ने क्रिएट किया।
मन को बड़ा खराब लगा। और ये लोग कौन थे? ये लोग वो हैं जो एक्सट्रीमिस्ट लोग हैं, जो हर चीज को एक्सट्रीम पर जाकर सोचते हैं बुरा सोचने के लिए, और ये गलत है। आपको कोई भी चीज को यदि बगैर कॉन्टेक्स्ट के प्रेजेंट किया जाए ना, तो मैं भी कई जगह पर गलत हो सकता हूं यदि बगैर कॉन्टेक्स्ट के कोई इसको काट के चला दे, ये गलत बात है, ठीक है। जिस देश में हम गुरु का सम्मान ना कर पाए, गुरु की महत्व को ना समझ पाए ना, वो देश समझ लीजिए वो उस देश का बहुत अच्छा नहीं होने वाला। मेरा देश, इसलिए मैं बहुत बुरा नहीं बोलूंगा इसके बारे में, लेकिन वो जनरेशन, वो जो लोग इसमें इन्वॉल्व है ना, वे एक गलत रोल मॉडल सेट करें। मैंने हमेशा कहा आपसे कि गुरु को का सम्मान होगा, महिलाओं का सम्मान होगा, देश का सम्मान होगा, तो देश आगे बढ़ेगा। आपके अंदर आप देखिए, हम लोग यदि हम बोले यहाँ पे कि हम जो है वो यदि हम अमेरिकन से अपनी तुलना करें, अब आप में से कई लोग कहते हैं सर अमेरिकन में तो तलाक डिवोर्स आते हैं, अमेरिकन लोग बहुत जो है वो अपने जल्दी जल्दी उनकी शादियां टूट जाती हैं, अब अच्छे पेरेंट नहीं हो सकते हैं, कई लोग ऐसा करते हैं वैसा। पर आपको एक बात बताऊं, अमेरिकन को यदि आप कंपेयर करेंगे इंडियन से, तो हम इंडियंस हम बात करें ना कि हम अपनी कंपेयर करें, तो उन लोगों में क्या, उन लोगों में ट्रांसपेरेंसी, सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी ज्यादा है। वो यदि किसी के प्रति अच्छा फील नहीं कर रहे हैं, उनका अटैचमेंट कम हो रहा, तो वो एक दूसरे एक्सप्रेस देमसेल्फ कि भैया ऐसा है कि अब नहीं बन पा रही है, झगड़ा नहीं करेंगे, अलग अलग हो जाते हैं, they got separated. हमारे यहाँ पे साथ रहते हैं जीवन भर को डोमेस्टिक वायलेंस के साथ में। ये चीज है। एक व्यक्ति के तौर पर हम कैसे हैं और एक समाज के तौर पर हम कैसे हैं, ये इंपॉर्टेंट चीज है। यानी कई जगह पर समाज फेल है, व्यक्ति बेहतर है, कई जगह पर व्यक्ति फेल है, समाज बेहतर है। सामाजिक दबाव हमारे पूरे सिस्टम को बनाए हुए हैं और उसकी वैल्यू करना चाहिए। मैं वही कहता हूं आपसे कि हमेशा एक्सट्रीम पर जाकर मत सोचिए कोई चीज के बारे में कि आप हर बात आप एक्सट्रीम पर पहुंच जाते हैं, लोअर लिमिट पर जाके पहुंचते हैं या हायर लिमिट पर, नहीं, वो सही तरीका नहीं है। सही तरीका यह है कि आप मध्य मार्ग चुनिए। आप क्या हम बेहतर विकास, क्योंकि इंसान बना ही मध्य मार्ग के लिए है, तभी तो हमारी क्षमताएं माध्यमिक हैं और तब भी हम रूल करते हैं। एक्सट्रीमिस्ट लोग रूल नहीं करते हैं, ठीक है। थोड़े समय के लिए उनका प्रभाव हो सकता है, पर लंबे समय के लिए वो ना सत्ता में आ सकते हैं, ना समाज में आ सकते हैं, और दिल में तो कभी समा ही नहीं सकते वे। तो मध्य मार्ग को चुनिए। गौतम बुद्ध भी यह कहा करते थे। Have a great day, all the best, bye bye.